हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. दोस्तों, रात को सोने से पहले दही में बस ये दो चीज़ मिला के लगा लीजिएगा तो फिर आपका जो चेहरा है वो एकदम फेयर, ग्लोइंग एंड ब्राइट हो जाएगा। अगर आपके चेहरे में दाग धब्बे, सनटैन, सनबर्न या फिर पिगमेंटेशन है, किसी भी तरह के दाग धब्बे हैं तो वो बिल्कुल ही गायब हो जाएगा और आपका स्किन एकदम ग्लास की तरह चमकने लगेगा। दोस्तों, इस फेस पैक को अप्लाई करने के बाद आपके स्किन में एकदम पार्लर फेशियल जैसा ग्लो आएगा। बहुत सारे पैसे खर्च करके पार्लर जाके फेशियल करवाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा। तो चलिए फेस पैक को बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। दोस्तों, इस रेमेडी के लिए हमें चाहिए दही। खट्टा दही लीजिएगा दोस्तों। दही में लैक्टिक एसिड होता है, विटामिन और मिनरल्स होते हैं, जिसकी वजह से दही हमारे स्किन को गोरा करने का काम करता है। हमारे स्किन में जो दाग धब्बे, टैन या फिर ब्लेमिशेस है उसे कम करने में मदद करता है। हमारे स्किन में अगर फाइन लाइंस, रिंकल्स आ गए हैं उसे भी दही कम करने में मदद करता है। तो हमने यहाँ पर एक चम्मच दही लिया है, उस पर अब मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच aloe vera gel. Aloe vera gel skin को मॉइस्चराइज करती है, स्मूथ बनाने में मदद करती है। अगर आपके स्किन में दाग धब्बे हैं उसे भी ये कम करने में मदद करता है, सेल डैमेज को रिपेयर करता है एलोवेरा जेल। नेक्स्ट हम इसमें डाल रहे हैं एक चुटकी हल्दी। हल्दी में करक्यूमिन होता है जिसकी वजह से ये हमारी स्किन से फंगल इन्फेक्शन को दूर करने में मदद करता है। अगर आपकी स्किन में एक्ने पिंपल के प्रॉब्लम है या फिर कोई भी रैशेज़ इस तरह की प्रॉब्लम है तो हल्दी उसे भी कम करने में मदद करता है और आपके स्किन में एक गोल्डन ग्लो लेके आता है, दाग धब्बे को दूर करके स्किन को गोरा और ब्राइट बनाता है। अब इस पैक को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम एक और चीज़ इसमें डालेंगे। ध्यान रखना दोस्तों, एक एक करके इंग्रेडिएंट्स डालना और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना ताकि कोई इसमें लम्स ना पड़े, एक स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। और आखिर में मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ विटामिन ई ऑयल। मैंने यहाँ पर Evion 400 vitamin E capsule लिया है। विटामिन ई ऑयल हमारे स्किन से एजिंग साइन को दूर करने में मदद करता है। इसमें बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है जिसकी वजह से हमारी स्किन की इलास्टिसिटी बरकरार रहती है। हमारे स्किन में अगर दाग धब्बे हैं उसे ये कम करने में मदद करती है। हमारा अगर सेल डैमेज है तो उसे भी ये रिपेयर करने का मदद करता है। विटामिन ई हमारे स्किन के लिए वरदान है। अगर आपको विटामिन ई सूट नहीं करता है या फिर आपके पास ये विटामिन ई कैप्सूल अवेलेबल नहीं है तो आप आमंड ऑयल भी डाल सकते हैं। आमंड ऑयल में भी नेचुरल विटामिन ई होता है। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है।
इसे मिक्स करते ही हमारा फेस पैक बिल्कुल तैयार हो जाएगा। अब मैं बताती हूँ इसे आपको किस तरह से यूज़ करना है। आप इसे रोज़ रात को अपने चेहरे पर लगाइएगा, उसके बाद 15 से 20 मिनट तक वेट करना है। अगर आपके पास ज़्यादा वक्त नहीं है तो एटलीस्ट 15 मिनट आप वेट कीजिएगा। उसके बाद जब ये ड्राई हो जाएगा तो नॉर्मल वाटर से अपने फेस को क्लीन कर लीजिएगा। इससे आपकी स्किन में जो डेड स्किन सेल की लेयर है वो भी दूर हो जाएगा, स्किन में ग्लो आएगा, सन टैन सन बर्न भी इससे कम हो जाएगा और आपके चेहरे पर अगर कोई दाग धब्बे है तो उसे भी ये कम करने में मदद करेगा। इस पैक के रेगुलर इस्तेमाल करने से आपकी स्किन जो है वो एकदम कांच की तरह चमकने लगेगी, दाग धब्बे कम हो जाएगा और स्किन एकदम ब्राइट सा दिखने लगेगा। तो शुक्रिया दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और कैसा रिजल्ट मिला है अप्लाई करने के बाद ज़रूर कमेंट करके बताना। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।